अस्सलाम वालेकुम, hello friends, welcome to my Jahan Ara's kitchen. आप सब कैसे हैं? इंशाअल्लाह खैरियत से ज़रूर होंगे।
आज मैं आप सबके लिए बनाने वाली हूँ चिकन सालन की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बिल्कुल एक नए तरीके से मैं बनाऊंगी जिसे आपको बनाने में कोई भी परेशानी नहीं होगी और ये बहुत ही मज़ेदार की बनती है। आने वाले ईद पर आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं चिकन सालन की रेसिपी। चिकन सालन बनाने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना है, मैंने यहाँ पर 700 ग्राम के करीब चिकन लिया हुआ है। यहाँ पर मैंने 6 लेग पीसेस लिए हैं और उसके साथ कुछ बोनलेस और हड्डी वाला मैंने पीसेस लिया हुआ है। इसे मैंने अच्छी तरह से पानी से साफ़ कर लिया है। पानी से साफ़ करने के बाद मैंने इसे एक छलनी पर आधे घंटे के लिए रख लिया था ताकि इसका एक्स्ट्रा जितना पानी है वो निकल जाएगा। और मैंने चिकन के लेग पीसेस पर इस तरह से कट भी लगा लिया है। तो चलिए, मैंने सारे लेग पीसेस पर इस तरह से कट लगा लिया है ताकि हम इस पर जब मसाले मिलाएंगे तो अच्छी तरह से वो अंदर ऑब्जॉर्व हो पाएगा। तो चलिए अब हम इस पर मसाले मिलाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें एक खाली बाउल पर 1 कप के करीब दही लेना है। मैंने हंकड़ दही लिया है, यानी गाढ़ा दही जिस पर पानी बिल्कुल भी नहीं है। अगर आपके पास पतला दही होगा आप उसे छलनी पर 10 से 15 मिनट के लिए रख लें और सारा पानी जो है निकल जाएगा। तो चलिए अब हमें क्या करना है, यहाँ पर मैंने चिकन मसाला पाउडर 2 चम्मच के करीब लिया हुआ है। आप किसी भी ब्रांड का चिकन मसाला पाउडर ले सकते हैं। उसके साथ हमें चाहिए 2 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। पाउडर मसालों में हमें चाहिए हल्दी पाउडर आधी चम्मच, लाल मिर्च पाउडर आधी चम्मच, जीरा पाउडर 1 चम्मच, धनिया पाउडर 1 चम्मच। अब हम यहाँ पर डाल लेते हैं। अब हम यहाँ पर कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल लेते हैं। इससे तीखापन नहीं होता है, इससे कलर बहुत ही अच्छी आती है। गरम मसाला पाउडर आधी चम्मच डाल लेनी है। अगर आप चाहते हैं गरम मसाला पाउडर की रेसिपी देखना तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरे चैनल पर गरम मसाला पाउडर की रेसिपी मौजूद है, आप देख सकते हैं। कसूरी मेथी आधी चम्मच, इसे अच्छी तरह से हाथ से क्रश कर लें और इस पर डाल लें। चिकन के हर एक रेसिपी में अगर हम थोड़ा सा कसूरी मेथी ऐड कर लेते हैं, शामिल कर लेते हैं, उससे रेसिपी की खुशबू और टेस्ट में बहुत ही फ़र्क आता है, बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। सबसे आखिर में आधी चम्मच कूटा हुआ काली मिर्च का पाउडर और नमक। नमक मैंने यहाँ पर 1 चम्मच के करीब डाला हुआ है। अगर आप अपने टेस्ट के मुताबिक नमक यहाँ पर कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आपको नमक ज़्यादा खाना पसंद है या फिर कम, अगर आपको कम खाना पसंद है तो आप यहाँ पर नमक कम भी कर सकते हैं। अब हम इन सारे मसालों को अच्छी तरह से मिला लेते हैं, मिक्स कर लेते हैं। उसके बाद हम इस मसालों के पेस्ट पर हम चिकन को शामिल करेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर अब हम चिकन शामिल कर लेते हैं। सबसे पहले मैं सारे लेग पीसेस को यहाँ पर डाल लेती हूँ और अच्छी तरह से मैं मसालों को चिकन पर मैरिनेट कर लेती हूँ।
अब हम यहाँ पर बाकी का बचा हुआ चिकन उसे भी यहाँ पर शामिल कर लेते हैं और इसे हम अच्छी तरह से मसालों के साथ कोटिंग कर लेते हैं। इस तरह से हमें अच्छी तरह से मिला लेना है। हमने जो चिकन में कट पीसेस लगाया हुआ है उसके अंदर भी हमें अच्छी तरह से इस तरह से मसाले को कोट कर लेना है। तो फ्रेंड्स, मैंने सारे मसालों को अच्छी तरह से चिकन के साथ कोटिंग कर लिया है। अब हम इस बाउल को कवर कर लेते हैं प्लेट से और इसे हम आधे घंटे के लिए इसी तरह से रख लेते हैं। आधे घंटे के बाद हम नेक्स्ट स्टेप पर इसे फ्राई करेंगे। चिकन फ्राई करने से पहले हमें और कुछ चीज़ों की तैयारी कर लेनी है। यहाँ पर मैंने 3 टमाटर 2 प्याज लिया है जिसका हमें पेस्ट कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने 2 प्याज और 3 टमाटर का अलग अलग पेस्ट कर लिया है बिना पानी डाले। और उसके साथ हमें यहाँ पर चाहिए 2 हरी मिर्च, कुछ करी पत्ते, 3 से 4 लहसुन की कली को मैंने बारीक काट लिया है। और उसके साथ हमें चाहिए आधी चम्मच सोया सॉस, आधी चम्मच टोमेटो सॉस। इसे हम साइड में रखते हैं। हमें सबसे पहले चिकन को सैलो फ्राई करना है। तो चलिए आधा घंटा हो चुका है, हम चिकन को और एक बार अच्छी तरह से मिला लेते हैं मसालों के साथ। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं चिकन बिल्कुल भी पानी नहीं छोड़ा है। हमने यहाँ पर गाढ़ा दही डाला है और चिकन को हम अच्छी तरह से पानी से छान लिया था, तो यहाँ पर पानी बिल्कुल भी गोश्त नहीं छोड़ा हुआ है। तो चलिए अब हम चलते हैं गैस स्टोव के तरफ और एक एक लेग पीसेस को हम फ्राई करके निकाल लेते हैं तेल पर सैलो फ्राई करके। स्टोव के मीडियम टू लो फ्लेम पर मैंने एक नॉनस्टिक पैन रखा हुआ है। हमें अब पैन के गर्म होते ही यहाँ पर 2 से 3 चम्मच के करीब तेल डाल लेना है। तेल के गर्म होते ही हमें यहाँ पर चिकन के लेग पीसेस को डाल लेना है। तो चलिए एक एक करते हुए हम सारे चिकन के लेग पीसेस को डाल लेते हैं और इसे हम 3 से 4 मिनट के लिए high to medium flame पर हमें इसे तलना है। एक साइड पहले 2 से 3 मिनट के लिए अच्छी तरह से लाल होने के बाद हम इसे पलटेंगे। तो फ्रेंड्स, 2 से 3 मिनट हो चुका है। तो चलिए अब हम इसे पलट लेते हैं। तो देखिए कितना अच्छा कलर आया है। हमें इसे लो फ्लेम पर नहीं तलना है। अगर हम लो फ्लेम पर तलेंगे तो चिकन जो है पानी छोड़ना स्टार्ट हो जाएगा। तो इसलिए हमें यहाँ पर मीडियम टू हाई फ्लेम यानी हाई टू मीडियम फ्लेम पर इसे तलना है। वो भी 3 से 4 मिनट के लिए एक साइड तलेंगे, फिर उसके बाद हम उसे पलटेंगे और एक साइड 3 से 4 मिनट के लिए इसी तरह से तल लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप सब देख सकते हैं मैंने इसे 7 से 8 मिनट के लिए दोनों साइड से अच्छी तरह से इसे तल लिया है और इसका कलर भी बहुत ही अच्छा आया है और बहुत ही अच्छी खुशबू भी हो रही है। तो चलिए अब हम इसे निकाल लेते हैं और इसी तरह से हम सारे चिकन को पहले सेलो फ्राई कर लेते हैं, तल लेते हैं, उसके बाद हम नेक्स्ट स्टेप पर चलेंगे।
चिकन को तलते वक्त एक बात का आपको ध्यान रखना है, हमें यहाँ पर लो फ्लेम पर इसे नहीं तलना है, हम इसे हाई टू मीडियम फ्लेम पर ही तलेंगे। लो फ्लेम पर तलने पर चिकन पानी छोड़ना स्टार्ट हो जाएगा, तो ऊपर का इस तरह से क्रिस्पी करारा नहीं रहेगा। तो इसलिए आप यहाँ पर हाई टू मीडियम फ्लेम पर इसे तलें। तो फ्रेंड्स, मैंने सारे चिकन को अच्छी तरह से तल लिया है। अब मैंने पहले जो लेग पीसेस तला हुआ है उसे अब मैं इस पैन पर डाल लेती हूँ और पैन को कवर कर लेती हूँ। तो अब मैं स्टोव को भी ऑफ़ कर लेती हूँ। अब हम इसे साइड में रख लेते हैं। तो चलिए अब हम ग्रेवी बना लेते हैं। ग्रेवी बनाने के लिए मैंने एक पैन को स्टोव के हाई टू मीडियम फ्लेम पर रख लिया है और पैन जब गर्म हो जाएगा हम यहाँ पर तेल डाल लेते हैं। तेल मैंने यहाँ पर 4 से 5 चम्मच के करीब तेल डाल लिया है। और तेल के गर्म होते ही हमें यहाँ पर लहसुन, उसके साथ हरी मिर्च और करी पत्ता को भी डाल लेना है। करी पत्ता से चिकन का जो फ्लेवर है बहुत ही अच्छी आती है। आप एक बार इस तरह से ज़रूर बनाइएगा। अब हम यहाँ पर प्याज का पेस्ट डाल लेते हैं। हमने जो 2 प्याज का पेस्ट पहले से कर लिया है उसे हम यहाँ पर डाल लेते हैं। और प्याज के पेस्ट को हमें इन तीनों चीज़ों के साथ हमें और 2 मिनट के लिए भून लेना है। 3 से 4 मिनट के बाद अब हम यहाँ पर टोमेटो सॉस, सोया सॉस और टमाटर का पेस्ट हम यहाँ पर डाल लेते हैं, यानी प्यूरी हमें यहाँ पर डाल लेनी है। और इसे हम तब तक पकाएंगे जब तक सारे मसालों से तेल ना छोड़ने लगे। तो इसलिए यहाँ पर स्टोव का फ्लेम हमें जो है मीडियम टू लो पर कर लेना है। मीडियम टू लो फ्लेम पर हम इसे पकाएंगे। 2 से 3 मिनट हो चुका है और मैंने सारे मसालों को पका लिया है। और एक बात, हम यहाँ पर और एक कुछ पेस्ट डालेंगे। वो क्या है, हमने जो पहले चिकन को मैरिनेट किया हुआ था, तो मैरिनेट चिकन को फ्राई करने के बाद उस बाउल पर थोड़ा सा मसाला बचा हुआ है, उस मसालों को हम यहाँ पर डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पर उस मसाले को यहाँ पर मैं डाल लेती हूँ और सारे मसालों को मैं अच्छी तरह से भून लेती हूँ जब तक मसालों से तेल ना छोड़ने लगे। तो यहाँ पर हमें स्टोव का फ्लेम मीडियम टू लो पर ही रखना है। मीडियम टू लो फ्लेम पर हम इसे पका लेते हैं जब तक सारे मसालों से तेल ना छोड़ने लगे। सारे मसालों को भुनने के दौरान मैं यहाँ पर आधी चम्मच के करीब गरम मसाला पाउडर डाल लेती हूँ। मैंने चिकन को मैरिनेट करते वक्त भी गरम मसाला पाउडर डाला है, लेकिन मैं यहाँ पर और थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर डाल लेती हूँ। तो देखिए 3 से 4 मिनट के बाद सारे मसालों से बहुत ही अच्छी खुशबू आने लगी है और तेल भी छोड़ने लगा है। तो चलिए यहाँ पर हम तला हुआ चिकन हमने जो रखा है उसे यहाँ पर हम शामिल कर लेते हैं और इसे हम अच्छी तरह से मसालों के साथ भून लेते हैं।
तो पैन पर भी थोड़ा मसाला लगा हुआ है, उस पर भी आप चाहें तो थोड़ा सा पानी डालकर पैन का सारा मसाला आप यहाँ पर शामिल कर सकते हैं, यानी डाल सकते हैं। तो चलिए सारे मसालों के साथ हम चिकन को पका लेते हैं। स्टोव का फ्लेम यहाँ पर हमें मीडियम टू लो पर ही रखना है, हाई नहीं करना है। अगर हम हाई फ्लेम पर अब पकाएंगे तो मसाला जो है जलने लगेगा, तो इसलिए हमें यहाँ पर लो फ्लेम पर चिकन को पकाएंगे। मैंने यहाँ पर चिकन को फ्राई करके डाला है। अगर आप चाहें उसी चिकन को और थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे। मैंने वहाँ पर 50 to 60% तक चिकन को फ्राई किया हुआ है। अगर आप चाहें तो उसे वैसे ही सेलो फ्राई करके आप चिकन खा सकते हैं, बहुत ही अच्छी लगती है उस तरह की अगर हम चिकन फ्राई करके खाते हैं तो। अगर आप चाहें तो उस तरीके से भी आप बनाकर चिकन को खा सकते हैं, आपका भुना चिकन बनकर तैयार हो जाएगा। लेकिन मैं यहाँ पर ग्रेवी मसालेदार चिकन बना रही हूँ, तो वो भी एक नए अंदाज से, इसलिए मैं यहाँ पर पहले चिकन को मसाले के साथ थोड़ा सा 50 to 60% तक फ्राई कर ली। उसके बाद मैं यहाँ पर ग्रेवी के साथ उसे पकाऊंगी। अब हम पैन को लीड से कवर कर लेते हैं। स्टोव का फ्लेम हमें यहाँ पर लो कर लेना है। लो फ्लेम पर हम इसे 15 से 20 मिनट के लिए पकाएंगे। हमें चिकन को इस तरह से बीच बीच में चलाते रहना है, नहीं तो हमारा मसाला जो है वो जलने लगेगा, नीचे पैन पर चिपक जाएगा। तो बिना पानी डाले हमें इसे पकाएंगे, यानी सारे मसालों को हम चिकन के साथ भुनेंगे, पकाएंगे तो बहुत ही मज़ेदार की बनती है। और वैसे भी इसे पकाते वक्त आपका घर जो है बिल्कुल महक उठेगा, इसकी खुशबू इतनी अच्छी होती है। तो इसी तरह से हम 15 से 20 मिनट के लिए हम इसे पका लेते हैं। ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा क्योंकि हमने इसे पहले ही सेलो फ्राई कर लिया है चिकन को। तो चलिए अब हम इसे फिर से लिड से कवर कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स 15 से 20 मिनट हो चुका है और हमारा चिकन मसाला बिल्कुल बनकर तैयार है। बहुत ही डिलीशियस बनता है, मज़ेदार की बनती है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैंने यहाँ पर एक नए अंदाज से चिकन मसाला यानी चिकन सालन की रेसिपी बनाई है, जिसे इंशाल्लाह आप लोगों को बहुत ही पसंद आया होगा। तो आने वाले ईद पर आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ज़रूर बनाइए। इंशाल्लाह आपके घर वालों और साथ में मेहमानों को भी बहुत ही पसंद आएगा अगर आप इसे ईद पर बनाएंगे।
तो चलिए अब हम मटन बिरयानी बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है। आज मैं आप सबके साथ कच्ची मटन बिरयानी की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। इसे बनाना बहुत ही आसान है। कच्ची मटन दम बिरयानी का मतलब होता है हम यहाँ पर मटन का कोरमा नहीं बनाएंगे, हम कच्चे गोश्त पर चावल को दम करके बनाएंगे और इसे मैं दम करूँगी प्रेशर कुकर पर। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखते रहिए। हमारा कच्ची मटन बिरयानी बहुत ही मज़ेदार का बनता है और इसका गोश्त जो है पकने के बाद कच्चा नहीं रहता है, बिल्कुल नर्म हो जाता है। तो इस तरह से आप अपने घर पर एक बार ज़रूर बनाकर देखिए, बहुत ही डिलीशियस बिरयानी बनकर तैयार होता है। तो फ्रेंड्स अगर आज की कच्ची मटन बिरयानी की रेसिपी आप लोगों को पसंद आए, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं कच्ची मटन दम बिरयानी की रेसिपी।
कच्ची मटन बिरयानी बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर हाफ केजी के करीब मटन लिया है। इसे मैंने पानी से अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है। अब मैं यहाँ पर कुछ मसाले मिलाऊंगी। 1.5 चम्मच के करीब हमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल लेना है। इसी के साथ मैं यहाँ पर आधी कप के करीब दही, 1 छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, 2 छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच जीरा पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच गरम मसाला पाउडर, 2 हरी मिर्च जिसे मैंने बीच से चीर लिया है, आधी कप के करीब तली हुई प्याज, थोड़ा सा पुदीना और हरा धनिया का पत्ता भी हमें यहाँ पर डाल लेना है और साथ ही एक नींबू का रस, आधी कप के करीब तेल और सबसे आखिर में 1 चम्मच के करीब नमक डालकर हम इसे अच्छी तरह से मिलाएंगे। सभी मसालों को हम मटन में अच्छी तरह से मिला लेंगे और इस मैरिनेटेड मटन को हम 2 घंटे के लिए साइड पर रखेंगे। इसी के साथ मैंने यहाँ पर 400 ग्राम दावत बासमती चावल को पानी से साफ़ कर लिया है और इसे मैं पानी में भिगो कर रखूँगी, वो भी 2 घंटे के लिए। 2 घंटा हमें मटन को भी मैरिनेट करके रखना है और साथ ही चावल को भी मैं इसी तरह से रख दूंगी ताकि हमारा चावल पानी में भीगने की वजह से थोड़ा सा फूल कर लंबा भी हो जाएगा और ये खाने में भी अच्छा लगता है पकने के बाद और ये देखने में भी बहुत ही खूबसूरत लगता है। तो चलिए मटन और चावल को मैं 2 घंटे के लिए किचन काउंटर पर साइड पर रख लेती हूँ। 2 घंटा हो चुका है। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा कच्ची मटन कोरमा बिल्कुल बनकर तैयार है। हमने बिरयानी के लिए मटन कोरमा नहीं बनाया है। कच्चे गोश्त में हम मसाले मिलाकर 2 घंटे के लिए इस तरह से रखे हुए थे और चावल भी अच्छी तरह से फूल चुका है। तो सबसे पहले हम चावल को बॉईल करेंगे। तो चलिए अब हम चलते हैं गैस स्टोव की तरफ। स्टोव के हाई फ्लेम पर मैंने यहाँ पर एक कुकर रखा है, हेवी बटन वाला जो कुकर होता है मैंने वही रखा है। इसी में चावल को मैं बॉईल करूँगी और इसी में ही मैं बिरयानी को दम पर रखूँगी। चावल को बॉईल करने के लिए मैंने यहाँ पर 3 लीटर के करीब पानी डाला है कुकर में। अब मैं यहाँ पर 2 चम्मच के करीब नमक डाल देती हूँ। इसी के साथ थोड़ा सा पुदीना भी हमें डालना है और कुछ खड़े मसाले डालूंगी, खड़े गरम मसाले, 1 तेजपत्ता, 1 बड़ी इलायची, 4 छोटी इलायची, 1 दालचीनी का टुकड़ा, 6 काली मिर्च, 6 लौंग, 1 छोटी चम्मच शाही जीरा, 1 छोटी चम्मच सौंफ और साथ ही 1 चम्मच के करीब तेल डालकर हम कुकर को लिड से कवर कर लेंगे। वो इसलिए जब हमारा पानी अच्छी तरह से खौलेगा उसके बाद मैं यहाँ पर चावल डालूंगी। तेल डालने से हमारा चावल जो है बिल्कुल खिला खिला ही बनेगा। तो चलिए जब हमारा पानी अच्छी तरह से खौलने लगेगा मैं यहाँ पर चावल डालूंगी। तो देखिए फ्रेंड्स, अब हमारा पानी अच्छी तरह से खौलने लगा है। तो चलिए मैं यहाँ पर चावल डाल देती हूँ और चावल डालने के बाद हम इस तरह से चम्मच चला लेंगे। चावल को हमें यहाँ पर ज़्यादा पकाना नहीं है, सिर्फ पानी में एक उबाल जैसे ही आएगा हम चावल को पानी से छान लेंगे। यही स्टेप जो होता है हमें ध्यान से करना है। ज़रा भी हम चावल को ज़्यादा नहीं पकाएंगे, सिर्फ 10% पकाएंगे, यानी एक उबाल आते ही हमें चावल को पानी से छान लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, एक उबाल आने लगा है। तो अब मैं स्टोव को ऑफ कर लेती हूँ और चावल को पानी से छान लेती हूँ।
चावल को मैंने पानी से छान लिया है और अब हम बिरयानी को दम करने का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। जिस कुकर में मैंने चावल को बॉईल किया था उसी कुकर में मैं बिरयानी को दम करने वाली हूँ। तो चलिए अब मैं इस कुकर में मैरिनेटेड मटन को डाल देती हूँ और इसी के ऊपर हमें डाल लेना है चावल। हमने जो बॉईल करके रखा था 10%, तो उसी चावल को हमें यहाँ पर डालना है। अब मैं इस चावल के ऊपर थोड़ा सा पुदीना डालूंगी और साथ ही तला हुआ प्याज थोड़ा सा हमें डाल लेना है ऊपर, और साथ ही 1 छोटी चम्मच गर्म मसाला पाउडर, 1 छोटी चम्मच गुलाब जल, 1 छोटी चम्मच केवड़ा वाटर। सबसे आखिर में मैं यहाँ पर 1 चम्मच के करीब तेल डाल देती हूँ। आप चाहें तो तेल को स्किप करके घी भी यहाँ पर डाल सकते हैं, 1 चम्मच के करीब। तो चलिए अब मैं स्टोव को ऑन करती हूँ और फ्लेम मैं यहाँ पर लो रखूँगी। अब मैं कुकर को लीड से कवर कर लेती हूँ। कुकर का मैंने रबर नहीं निकाला है, लेकिन व्हीसिल मैंने निकाल लिया है। अब हमें व्हीसिल के पॉइंट पर गूंदा आटा इस तरह से लगा लेना है और इसके ऊपर मैं कॉटन कपड़ा इस तरह से रख लूँगी। स्टोव के लो फ्लेम पर हम इसे 45 मिनट्स के लिए दम पर रखेंगे। उसके बाद हमारा बिरयानी बिल्कुल बनकर तैयार हो जाएगा। 45 मिनट्स के दौरान हमें इसका लीड हटाकर बिल्कुल भी चेक नहीं करना है। मटन पकने के दौरान पानी छोड़ेगा और उसी पानी में हमारा मटन गलेगा और चावल भी अच्छी तरह से स्टीम होकर पकेगा। तो बिल्कुल भी हमें डरना नहीं है और 45 मिनट्स के लिए हमें लो फ्लेम पर इसे छोड़ देना है। उसके बाद हम स्टोव को ऑफ कर देंगे और आधे घंटे के लिए हमें उसी तरह से उसे छोड़ना है। आधे घंटे के बाद हमारा डिलीशियस बिरयानी बिल्कुल बनकर तैयार हो जाएगा। तो चलिए अब मैं इसे दम पर इसी तरह से छोड़ देती हूँ। 45 मिनट्स के बाद मैंने स्टोव को ऑफ कर लिया था और आधे घंटे के बाद अब मैं इसका लीड हटाकर आप लोगों को दिखा देती हूँ आखिर हमारा बिरयानी कैसा बना है। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारा कच्ची मटन बिरयानी बिल्कुल बनकर तैयार है। बहुत ही डिलीशियस बिरयानी बनती है और जब ये दम पर रहता है पूरा घर आपका महक उठेगा इसकी खुशबू से, क्योंकि सभी बिरयानी से इस बिरयानी की बात ही कुछ और होती है। बहुत ही डिलीशियस बिरयानी बनता है। इसकी खुशबू इतनी लाजवाब होती है, अगर आपको भूख ना भी लग रही हो लेकिन इसकी खुशबू से आपकी भूख बढ़ जाएगी। बिरयानी का चावल आप देख सकते हैं किस तरह से खिला खिला है और इसका गोश्त भी यानी मटन भी अच्छी तरह से गल चुका है। आप इसे अपने मनपसंद रायते के साथ सर्व कीजिए, गर्मा गर्म सर्व कीजिए। खाने में बहुत ही डिलीशियस है, मज़ेदार है, उम्दा बिरयानी की रेसिपी है। आप इसे अपने घर पर एक बार ज़रूर बनाकर देखिए, आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगा। कोरमे वाले बिरयानी से इसका टेस्ट बिल्कुल अलग होता है। जो हम पहले कोरमा बनाते हैं उसके बाद पके हुए चावल को 10 से 15 मिनट के लिए कोरमे के साथ दम पर रखते हैं, उस बिरयानी का टेस्ट अलग है और इस बिरयानी का टेस्ट बहुत ही अलग है। तो इस तरह से एक बार ज़रूर बनाकर देखिए। बहुत ही सिंपल रेसिपी है। पहले आप मटन को मैरिनेट कर लिया। मैंने यहाँ पर मटन से बनाया है, आप चाहें तो चिकन से भी बना सकते हैं। मैंने अपने चैनल पर चिकन से भी इसी तरह से कच्ची चिकन बिरयानी की रेसिपी अपलोड कर दी है। अगर आप देखना चाहते हैं तो एक बार मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं चिकन एंड पुलाव की रेसिपी, तो उस पर आपको दिख जाएगा। बहुत सारी पुलाव की भी रेसिपी है और चिकन बिरयानी और मटन बिरयानी की भी रेसिपी है, तो आप देख सकते हैं। और साथ में रायते की भी रेसिपी आप लोगों को मिल जाएगी। तो फ्रेंड्स, इस तरह से एक बार ज़रूर बना कर देखिए, आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगा। आप इस बिरयानी को आने वाले ईद पर ज़रूर बना कर देखिए, क्योंकि इसे बनाना बहुत ही आसान है और इसे बनाने में आप लोगों को कोई भी परेशानी नहीं होगी। जितना मैंने इस वीडियो में बताया है बिल्कुल उसी तरह से इसे फॉलो कीजिए, आपका बिरयानी इसी तरह से माशाल्लाह बहुत ही डिलीशियस बनने वाला है। आज मैं आप सबके साथ Kimami Seviyan की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, यानी मीठा सेवइयाँ। इसे मैं ना तो शुगर सिरप में बनाने वाली हूँ और ना ही मैं इसे दूध पर पकाऊंगी, लेकिन फिर भी हमारा सेवइयाँ लच्छेदार ही बनने वाला है। बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है, इस रेसिपी को एंड तक ज़रूर देखते रहिए, आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगा। बहुत ही मज़ेदार का Kimami Seviyan बनकर तैयार होता है। बिल्कुल एक नए अंदाज में मैं इस रेसिपी को बनाने वाली हूँ, आप इस वीडियो को ज़रूर देखते रहिए। तो फ्रेंड्स, अगर आज की Kimami Seviyan की रेसिपी आप लोगों को पसंद आए, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगे, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं Kimami Seviyan की रेसिपी। आज मैं यहाँ पर 200 ग्राम सेवइयाँ से मीठी सेवइयाँ यानी Kimami Seviyan बनाने वाली हूँ। तो उसके लिए सबसे पहले हमें क्या करना है, स्टोव के हाई टू मीडियम फ्लेम पर एक पैन रख लेना है। अब मैं यहाँ पर 100 ग्राम मावा डाल लेती हूँ। मावा को मैं यहाँ पर 1 से 2 मिनट के लिए भूनूंगी। मावा का हमें कलर चेंज नहीं करना है, सिर्फ 1 से 2 मिनट के लिए इसका कच्चापन जो होता है उसे ख़त्म करने के लिए हमें भून लेना है। तो आप देख सकते हैं मावे को मैंने 2 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर भून लिया है, लगातार चम्मच चलाते हुए। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ एक कटोरी पर। अब हमें इसी पैन पर 3 चम्मच के करीब देसी घी डाल लेना है। पैन गर्म होने की वजह से घी बहुत जल्द मेल्ट हो चुका है। अब मैं यहाँ पर कुछ ड्राई नट्स डालूंगी। मैंने यहाँ पर बादाम, काजू, पिस्ता और चिरौंजी लिया है। आप चाहें तो यहाँ पर किशमिश भी डाल सकते हैं। सारे ड्राई नट्स की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन अगर हम मीठा कुछ बनाते हैं तो अगर उसमें ड्राई नट्स ना हो तो खाने में अच्छा नहीं लगता है। तो यहाँ पर मैंने सभी की क्वांटिटी 10 ग्राम के करीब ही रखा हुआ है और सभी को मैंने बारीक काट लिया है, सिर्फ चिरौंजी को छोड़कर। और मैं यहाँ पर 3 छोटी इलायची को बारीक कूट ली हूँ, इसे भी मैं यहाँ पर डाल लेती हूँ, क्योंकि अगर हम यहाँ पर छोटी इलायची तेल पर यानी घी पर हम अगर रोस्ट करेंगे तो उसका एरोमा जितना है तेल पर अच्छी तरह से आ जाएगा। क्योंकि मैं यहाँ पर Kimami Seviyan बनाने वाली हूँ तो हमें यहाँ पर घी पर ही डालना होता है छोटी इलायची।
अब हमें क्या करना होता है, सारे ड्राई नट्स को 1 मिनट के लिए लो फ्लेम पर हम भुनेंगे। ड्राई नट्स भुनने के दौरान मैं यहाँ पर 200 ग्राम सेवइयाँ भी डाल लेती हूँ। सेवइयाँ जो है रोस्टेड है, मार्केट में बहुत इजीली रोस्टेड सेवइयाँ भी आपको मिल जाएगा। अगर कच्चा है तो आप इस तरह से घी में भून सकते हैं, या फिर अगर रोस्टेड सेवइयाँ भी है तो आप इस तरह से घी पर एक बार भून लीजिए, इससे क्या है ना टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। अब मैं ड्राई नट्स के साथ सेवइयाँ को भी 2 से 3 मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर भूनूंगी। हमें यहाँ पर चम्मच अच्छी तरह से चलाते रहना है, नहीं तो क्या है ना सेवइयाँ भी जलने का डर रहता है और ड्राई नट्स का भी जलने का डर रहता है। तो आप देख सकते हैं मैंने सेवइयाँ को 2 मिनट के लिए अच्छी तरह से भून लिया है। अब मैं यहाँ पर चीनी डालूंगी। चीनी मैंने यहाँ पर 150 ग्राम के करीब लिया है, क्योंकि 200 ग्राम सेवइयाँ में यहाँ पर मैंने 150 ग्राम चीनी लिया है। चीनी की क्वांटिटी भी आप अपने टेस्ट के मुताबिक कम या ज़्यादा कर सकते हैं। कितना मीठा आपको सेवइयाँ खाना पसंद है तो उसी हिसाब से आप यहाँ पर कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पर पानी डालूंगी। जिस कटोरी में मैंने चीनी लिया है उसी कटोरी का मैं यहाँ पर 1 कटोरी पानी डाल लेती हूँ, क्योंकि हमें चीनी को अलग से गलाना नहीं है, इसी में ही मैं पकाऊंगी सेवइयाँ के साथ, क्योंकि चीनी भी मेल्ट होगा। अभी हमने जो पानी डाला है उसी के साथ चीनी भी अच्छी तरह से मेल्ट हो जाएगा और सेवइयाँ भी दम पर पकेगा। तो अब मैं क्या करूँगी, इसे मैं अच्छी तरह से मिला लेती हूँ। स्टोव का फ्लेम हमें यहाँ पर लो पर ही रखना है, आखिर तक लो पर ही हमें रखना है। अब मैं यहाँ पर पैन को लीड से कवर कर लेती हूँ। हर 1 मिनट में हमें सेवइयाँ को उलट पुलट करते रहना है। 1 मिनट हो चुका है, तो चलिए अब मैं पैन का लीड हटाकर देख लेती हूँ। और आप देख सकते हैं सेवइयाँ भी कितना सॉफ्ट हो चुका है और साथ ही चीनी भी मेल्ट होना स्टार्ट हो चुका है। अब मैं इसे एक बार इस तरह से उलट पुलट कर लेती हूँ। चीनी इसी तरह से मेल्ट हो जाएगा और हमारा सेवइयाँ जो है दम पर ही पकेगा। अगर हम इस तरह से Kimami Seviyan बनाएंगे, हमें 1 से 2 बर्तन करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एक ही पैन पर हमारा Kimami Seviyan बनकर तैयार हो जाता है। और एक बात, हम जब सेवइयाँ बनाते हैं इस तरह से अगर हम फ्लैट टाइप का पैन लेंगे तो हमारा सेवइयाँ बहुत ही खिला खिला बनेगा और ये खाने में भी बहुत ही अच्छा लगता है। अलग से हमें शुगर सिरप बनाने की ज़रूरत भी नहीं है और ना ही हम इसे दूध में पकाएंगे। Kimami Seviyan जो होता है एकदम से खिला खिला रहता है और ये लच्छेदार बनता है, इससे खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। और हम यहाँ पर मावा भी डालेंगे, लेकिन सबसे आखिर में हमें उसे डालना है। तो सबसे पहले हम सेवइयाँ को पका लेते हैं। 3 से 4 मिनट के लिए हमें इसे पकाना है। स्टोव के लो फ्लेम पर हर 1 मिनट में हमें पैन का लीड हटाकर चम्मच से हमें सेवइयाँ को उलट पुलट करते रहना है। आप देख सकते हैं चीनी भी मेल्ट हो चुका है अच्छी तरह से। शुगर सिरप में हमारा सेवइयाँ किस तरह से पका हुआ है। दम पर ही हमारा सेवइयाँ पकेगा और अच्छी तरह से खिला खिला रहेगा।
सेवैयाँ को पकते हुए 4 से 5 मिनट के करीब टाइम हो चुका है। अब मैं इसे एक बार अच्छी तरह से उलट पुलट कर लेती हूँ। अब मैं यहाँ पर आधी छोटी चम्मच के करीब केवड़ा वाटर डालूंगी। इससे भी टेस्ट बहुत ही अच्छा खिल कर आता है। तो इसे मैं अच्छी तरह से मिला लूँगी। इसी के साथ हमने जो मावे को रोस्ट करके रखा हुआ था उसे भी मैं यहाँ पर डाल लेती हूँ। मावे का टेस्ट जो है वो फीका रहता है। अगर हम यहाँ पर सिवई के साथ इसे पका लेंगे तो सिवई का टेस्ट बहुत ही बढ़ जाएगा और मावा जो है वो फीका फीका नहीं लगेगा। तो अब मैं यहाँ पर इसे अच्छी तरह से मिला लेती हूँ सिवई के साथ। और स्टोव का फ्लेम हमें लो पर ही रखना है। अब मैं पैन को लिड से कवर कर लूँगी। सिर्फ हम 2 से 3 मिनट के लिए इसे इसी तरह से पकने के लिए छोड़ेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारा Kimami Seviyan बिल्कुल बनकर तैयार है। बहुत ही मज़ेदार का बनता है और आप देख सकते हैं बिल्कुल खिला खिला सा है, लेकिन सेवैयाँ अच्छी तरह से पक भी गया है और मावा जो था हमने इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है, तो बहुत ही मज़ेदार का लगता है खाने में। अब मैं क्या करूँगी, स्टोव को ऑफ कर लेती हूँ और मैं इसे आपको सर्व करके दिखाऊंगी। आप चाहें तो इसे गर्मा गर्म भी खा सकते हैं या फिर आप इसे ठंडा होने के बाद भी खा सकते हैं। Kimami Seviyan बनाना बहुत ही आसान है। इस तरह से अगर हम बनाएंगे हमारा Kimami Seviyan बहुत ही डिलीशियस बनता है, मज़ेदार का बनता है। हमें ना तो शुगर सिरप बनाने की ज़रूरत है और ना ही हमें दूध से पकाने की ज़रूरत है। बहुत ही इजी और सिंपल तरीके से हमारा Kimami Seviyan बनकर तैयार हो जाता है। आप इस तरह से एक बार अपने घर पर ज़रूर बनाकर देखिए, आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगा। और मैंने यहाँ पर बहुत ही कम घी का भी इस्तेमाल किया है, सिर्फ 3 चम्मच के करीब हमारा घी लगा है। उसी में ही हमारा ड्राई नट्स जो है वो रोस्ट हो चुका और साथ ही हमारा सेवैयाँ भी पककर तैयार हो चुका है। तो ये बहुत ही हेल्दी भी है। आप इसे एक बार अपने घर पर ज़रूर बनाइए। हर एक फेस्टिवल में आप इसे बनाकर खा सकते हैं। खासकर ईद के टाइम पर ये बहुत ज़्यादा बनता है, रमज़ान पर ये बहुत ज़्यादा बनता है। तो इसे आप एक बार अपने घर पर ज़रूर बना कर देखिए, आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगा। आप देख सकते हैं सेवैयाँ कितना खिला खिला सा है, ठंडा होने के बाद भी इसी तरह से खिला खिला ही रहेगा। Kimami Seviyan सर्व करने के पहले इसके ऊपर थोड़ा सा मावा और थोड़ा सा ड्राई नट्स को स्प्रिंग करके डालें। इससे देखने में भी खूबसूरत लगता है और ये खाने में माशाल्लाह बहुत ही मज़ेदार भी लगता है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की Kimami Seviyan यानी मीठी सेवैयाँ की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। और इसी तरह की बहुत सारी इंटरेस्टिंग रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए।
आज मैं आप सबके साथ क्रीमी फ्रूट डिलाइट की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही ज़बरदस्त की रेसिपी है। इस रेसिपी को एक बार अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए जल्दी से स्टार्ट करते हैं क्रीमी फ्रूट डिलाइट की रेसिपी।
क्रीमी फ्रूट डिलाइट बनाने के लिए मैंने एक बाउल पर 2 कप के करीब हेवी फुल क्रीम लिया है और ये बिल्कुल ठंडा है। तो चलिए मैं इसे 2 मिनट के लिए व्हिप कर लेती हूँ। मैंने यहाँ पर हेवी क्रीम लिया हुआ है, आप चाहें तो यहाँ पर व्हिप्ड क्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे 2 मिनट के लिए व्हिप कर लिया है। अब मैं यहाँ पर 1 कप के करीब कंडेंस्ड मिल्क डाल लेती हूँ, या फिर आप यहाँ पर मिल्क मेड या फिर मिठाई मेड भी डाल सकते हैं। तो आप किसी भी ब्रांड का यहाँ पर डाल सकते हैं। तो चलिए मैं इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेती हूँ क्रीम के साथ, यानी फिर से मैं उसी मशीन पर इसे व्हिप कर लेती हूँ और एक बार 1 से 2 मिनट के लिए। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा क्रीम बिल्कुल तैयार है। तो चलिए मैं इसे फ्रीज़र पर रख लेती हूँ। तो इसी दौरान एक बाउल पर हम सारे फ्रूट्स को कट करके रखेंगे। तो यहाँ पर मैंने पाइनएप्पल, पोमीग्रेनेट और ग्रेप्स को पहले से कट करके रखा हुआ है। ग्रेप्स का मैंने बीज निकाल लिया है। अब मैं यहाँ पर बनाना और एप्पल को फ़ौरन ही कट करके यहाँ पर डालूंगी। अगर हम बनाना एप्पल को पहले से कट करके रख लेंगे तो उसका कलर चेंज हो जाता है। तो मैं अब यहाँ पर डाल लेती हूँ इसे कट करके। तो अब मैं यहाँ पर डाल लेती हूँ कुछ ड्राई नट्स, काजू, बादाम और किशमिश को। आप अपने टेस्ट के मुताबिक यहाँ पर कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और सबसे आखिर में मैं यहाँ पर चॉकलेट चिप्स डाल लेती हूँ। तो अब हमारा फ्रूट्स बिल्कुल तैयार है क्रीमी फ्रूट डिलाइट बनने के लिए। तो हमने जो क्रीम बना कर रखा हुआ था उसे मैं यहाँ पर डाल लूँगी और फ्रूट्स के साथ हम क्रीम को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा क्रीम फ्रूट डिलाइट बिल्कुल बनकर तैयार है। बहुत ही ईजी और सिंपल तरीका होता है। तो अब मैं इसे अच्छी तरह से एक बार मिला लूँगी। इसे सर्व करने के पहले आप इसके ऊपर थोड़ा सा ड्राई नट्स और बेदाना, अंगूर, आपको जो पसंद हो आप इसके ऊपर डालकर इसे सर्व कर सकते हैं। ये देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है। मैंने सबसे आखिर में यहाँ पर चोको चिप्स डाल लिया है, जो देखने में बहुत ही खूबसूरत लगता है और ये खाने में माशाल्लाह बहुत ही अच्छा है। इसे आप ठंडा ठंडा सर्व कीजिए, तभी इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और क्रीम हमने जो बनाया है वो फ्रीज़ में रहने के बाद और थोड़ा सा जम जाएगा, तो ये खाने में और भी अच्छा लगेगा। तो इस रेसिपी को आप अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए। बहुत ही सिंपल है, सिर्फ आपको क्रीम और मिल्क मेड लाना है। उसके बाद आपको जो मनपसंद आपका फ्रूट्स हो आप उसे कट करिए और क्रीम पर उसे डाल लीजिए, मिक्स कर लीजिए। तो लीजिए, हमारा क्रीम फ्रूट डिलाइट बनकर तैयार हो गया है। और आज की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइए। और अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। और इसी तरह की बहुत सारी इंटरेस्टिंग रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।